की खोज किसने की? ऑप्शन इसमें है D H Gordon, C W Anderson, Panchanan Mitra या बी एस वाकानकर। आपको बताना है कि सिंघनपुर की खोज किसने की। बहुत ही सिंपल सा सवाल है, सिंपल सा आंसर है, फटाफट आप लोग आंसर कर दीजिए। और हाँ, आखिर में ज़रूर बताइएगा कि कितने सवाल आपके सही हुए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि सी डब्ल्यू एंडरसन, ठीक है ना, सी डब्ल्यू एंडरसन। अगला सवाल देखेंगे हम, भीमबेटका गुफा की खोज कब हुई? भीमबेटका गुफा की खोज कब हुई? 1910 ईस्वी में, 1923 ईस्वी में, उन्नीस सौ छप्पन छत्तीस ईस्वी में या उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। तो भीमबेटका की गुफा की खोज कब हुई? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, और सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में। यहाँ पर मैं पूछता हूँ आपसे एक सवाल कि भीमबेटका की खोज किसने किया था? Write down in comment box, आप सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखना है। देखेंगे अगला सवाल, लेस डोमियोसेलेस निम्न में से किसकी चित्रित कृति है? सेंजा की, रोंदा की, पाब्लो पिकासो की या गेस्टाल्ट की? तो आपको बताना है कि लेस डोमियोसेलेस निम्न में से किसकी चित्रित कृति है। सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C, Pablo Picasso. आगे देखेंगे, अशोक स्तंभ कितने फीट ऊंचा है? अशोक स्तंभ कितने फीट ऊंचा है? 45 फीट, 50 फीट, 40 फीट या 48 फीट। अशोक स्तंभ कितने फीट ऊंचा है? क्वेश्चन नंबर 22, और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B, 50 feet. सूर्य किरणों के रंगों के आधार पर किस शैली में चित्र बनाए जाते हैं? सूर्य किरणों के रंगों के आधार पर किस शैली में चित्र बनाए जाते हैं? फोटोग्राफी, आउटडोर पेंटिंग, प्रभाववादी या हैंगिंग पेंटिंग। क्वेश्चन नंबर 23, सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, प्रभाववादी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, यानी कि प्रभाववादी। अगला सवाल देखेंगे, वाल्ट डिज्नी जनक हैं किसके? स्टिल फोटोग्राफी के, एनिमेशन प्रक्रिया के, वीडियो फिल्मिंग के या ब्लॉक मेकिंग के। आपको बताना है कि वाल्ट डिज्नी किसके लिए फेमस है। क्वेश्चन नंबर 24 बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, सही आंसर हो जाएगा एनिमेशन प्रक्रिया के लिए। एनिमेशन प्रक्रिया के लिए जो है वाल्ट डिज्नी फेमस है, ठीक है ना। आगे देखेंगे, घूमने पर श्वेत रंग उत्पन्न करने वाला वर्ण चक्र का आविष्कारक कौन था? घूमने पर, घूमने पर श्वेत रंग उत्पन्न करने वाले वर्ण चक्र का आविष्कारक कौन था? ओस्टवाल्ड, न्यूटन, लियोनार्डो या राफेल। क्वेश्चन नंबर 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सही आंसर अगर आपको पता है तो फटाक से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, और नहीं पता है तो ध्यान से सुन करके याद कर लीजिए। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? न्यूटन बाबा। क्या हो जाएगा? न्यूटन बाबा।
आगे देखेंगे, सिलेंडर सील का संबंध निम्न में से किस कला से है? सिलेंडर सील का संबंध निम्न में से किस कला से है? मिस्र की कला से, मेसोपोटामिया की कला से, सैंधव कला से या पर्सियन कला से? आपको बताना है कि सिलेंडर सील का संबंध किससे है। क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर क्या हो जाएगा? मेसोपोटामिया की कला से। आगे देखेंगे, बॉम्बे ग्रुप और प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप में क्या अंतर है? बॉम्बे ग्रुप और प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप में क्या अंतर है? ये दोनों एक हैं। बॉम्बे ग्रुप की स्थापना पहले हुई, Bombay group progressive artist group के पश्चात बना। इनमें से कोई सही नहीं है। अब ये सवाल बड़ा सिंपल है लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला है। पहली बात तो ये दोनों एक नहीं है, ठीक है ना। और बॉम्बे ग्रुप की जो स्थापना है वो बाद में होती है, ठीक है ना। कब होती है? बाद में होती है। और जो प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप की स्थापना उससे पहले होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही हो जाएगा, Bombay group progressive artist group के पश्चात बना, तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। बाकी तीनों बातें गलत हैं। चलते हैं अगले सवाल पर। क्वेश्चन नंबर 28, जापान की किस पत्रिका में नंदलाल बोस का चित्र शिवसती प्रकाशित हुआ? जापान की किस पत्रिका में नंदलाल बोस का चित्र शिवसती प्रकाशित हुआ? इंपॉर्टेंट सवाल। ऑप्शन ए है टोक्यो जर्नल, ऑप्शन बी है कोक्का, ऑप्शन सी है एरा और ऑप्शन डी है बीबी। तो आपको बताना है कि जापान की किस पत्रिका में शिवसती को प्रकाशित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 28 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कोक्का, कोक्का कोक्का कोक्का, ठीक है ना। आगे देखेंगे, रंग खुरच कर रेखांकन करने वाली पद्धति को कहते हैं। रंग खुरच कर रेखांकन करने वाली पद्धति को कहते हैं घोस्ट लाइनिंग, एंटीक्रीन, लुप्त रेखा या स्वतः चित्रण। रंग खुरच कर रेखांकन करने वाली पद्धति को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी एंटीक्रीन। आगे देखेंगे, कौन सी विशेषता कठपुतली, रंगीन कांच तथा बाटिक सभी में मिलती है? कौन सी विशेषता कठपुतली, रंगीन कांच तथा बाटिक सभी में मिलती है? रंग, गति, घनत्व या आयतन। क्वेश्चन नंबर 30 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए रंग, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं, भित्ति चित्रण में किस प्रकार के रंग द्रव्य उत्तम माने जाते हैं? भित्ति चित्रण में किस प्रकार के रंग द्रव्य उत्तम माने जाते हैं? धात्विक, वानस्पतिक, रासायनिक या मिट्टी के रंग। भित्ति चित्रण में किस प्रकार के रंग द्रव्य उत्तम माने जाते हैं? क्वेश्चन नंबर 31 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए धात्विक। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन कलकत्ता ग्रुप से संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन कलकत्ता ग्रुप से संबंधित है? K H Ara, F N Souza, Pradosh Das Gupta, Amrita Shergill. Question number 32 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी प्रदोष दास गुप्ता। तो प्रदोष दास गुप्ता का संबंध किससे है? कलकत्ता। आगे देखेंगे, इस गिरजा में बट्रेस का प्रयोग हुआ। सेंट बसील गिरजा, शान बिताले गिरजा, हेगिया सोफिया गिरजा या सेंट मार्क गिरजा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सेंट बसील गिरजा। अब सवाल ये पूछता हूँ कि सेंट बसील गिरजा कहाँ पर स्थित है? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए। जिन्होंने थ्योरी की क्लास पढ़ रखा है उनके लिए बहुत ही सिंपल चीज़ है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से उस पक्ष की पहचान कीजिए जो कला क्षेत्र में प्रयुक्त नहीं होता है। दृष्टि, अभिव्यक्ति, सृजन या साक्षात्कार। आपको बताना कि चार चीज़ें दी गई हैं, इनमें से वो कौन सा उपकरण है जिसका प्रयोग कला के क्षेत्र में नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, क्योंकि दृष्टि बिल्कुल होती है, अभिव्यक्ति यानी कि अपनी बात को कहा जाता है, बिल्कुल जाहिर सी बात है, और सृजना जो सृजनात्मकता भी होती है, क्रिएटिविटी भी इसमें होती है। तो इसमें क्या नहीं होता है? साक्षात्कार नहीं होता, इसमें इंटरव्यू नहीं होता है, ठीक है ना। आगे देखेंगे, आधुनिक कलावादों में रंग या वर्ण सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व हैं। किस कलावाद में ऐसा जो है दिखाने का प्रयास किया गया कि जो रंग है वो सबसे इम्पोर्टेंट है? प्रभाववाद में, घनवाद में, अभिव्यंजनवाद में या भाववाद में? आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। सही आंसर हो जाएगा इसका भाववाद, ठीक है ना। यहाँ पर मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ कि प्रभाववाद, घनवाद और अभिव्यंजनवाद और भाववाद, इनके अलग-अलग जनक कौन हैं? कमेंट बॉक्स में लिख करके आप लोग जरूर बताइए। आगे देखेंगे, भारत में ब्रह्मा का एकमात्र मंदिर कहाँ अवस्थित है? भारत में ब्रह्मा का एकमात्र मंदिर कहाँ अवस्थित है? पुष्कर में, उज्जैन में, द्वारिका में या केदारनाथ में? क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, पुष्कर में। तो एकमात्र ब्रह्मा का मंदिर कहाँ स्थित है? पुष्कर में स्थित है। आगे देखेंगे, विश्व के सात आश्चर्यों में शुमार क्राइस्ट द रिडीमर की प्रतिमा कहाँ स्थापित है? क्राइस्ट द रिडीमर की प्रतिमा कहाँ स्थापित है? पेरू में, मैक्सिको में, ब्राजील में या भारत में? क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, ब्राजील में, ठीक है ना, ब्राजील में। आगे देखेंगे, रविंद्र रेड्डी का मनपसंद माध्यम है सिरेमिक, टेराकोटा, फाइबर ग्लास या ब्रांज। रविंद्र रेड्डी का मनपसंद माध्यम क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का सही आंसर क्या हो जाएगा? Fibre glass, option C. आगे देखेंगे, निम्न में से उस कलाकार की पहचान कीजिए जिसका संबंध कलकत्ता स्कूल से नहीं है। निम्न में से उस कलाकार की पहचान कीजिए जिसका संबंध कलकत्ता स्कूल से नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option D, J M Ahivasi, क्योंकि बाकी जितने लोग हैं, चाहे वो नंदलाल बोस हों, आसित कुमार हालदार हों, ई बी हेब्बल हों, इन सब का संबंध कलकत्ता आर्ट कॉलेज से है, लेकिन जे एम अहिवासी का संबंध इससे नहीं है। अगला सवाल देखेंगे, ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में मनाए जाने वाला त्यौहार क्या है? ये तो बहुत ही सिंपल है, क्रिसमस, गुड फ्राइडे, ईस्टर या पाम संडे।
आपको बताना है कि ईसा मसीह का जन्मदिन किस त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, क्रिसमस। आगे देखेंगे, सम्राट अशोक किस राज्य की चढ़ाई के बाद में बौद्ध बने थे? उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड या उत्कल प्रदेश, उड़ीसा। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, उत्कल प्रदेश, उड़ीसा। आगे देखेंगे, एक प्रसिद्ध कला समीक्षक हैं N S Raman, R K Narayanan, Girish Karnad या सत्यदेव दुबे। इनमें से एक प्रसिद्ध कला समीक्षक कौन है? क्वेश्चन नंबर 42 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ए एस रमन। ठीक है ना, क्या हो जाएगा? A S Raman. आगे देखेंगे, अवनींद्रनाथ टैगोर ने अपनी सीरीज अभिसार कब पेंट करना शुरू किया था? अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में, अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में, उन्नीस सौ दो ईस्वी में या उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 43 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में। आगे देखेंगे, प्रकाश और छाया की असमाप्त त्रिकोण रेखाओं से एक बंदी राजकुमारी का अनूठा अफसाना व्यंजित करने वाला कौन था? सवाल क्या है कि प्रकाश और छाया की असमाप्त त्रिकोणीय रेखाओं से एक बंदी राजकुमारी का अनूठा अफसाना व्यंजित करने वाला कौन था? नंदलाल बोस, गगनेंद्रनाथ टैगोर, टैगोर बंधु या राम किंकर बैज। क्वेश्चन नंबर 44 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, गगनेंद्रनाथ टैगोर। ठीक है ना, गगनेंद्रनाथ टैगोर भारत के पहले कार्टूनिस्ट थे और इसके अलावा भारत में घनवाद का प्रयोग करने वाले प्रथम व्यक्ति थे। भारतवर्ष में सर्वप्रथम पाषाणकालीन उपकरण कहाँ से प्राप्त हुए? बेलारी से, पल्लावरम से, भीमबेटका से या बिंठम से। क्वेश्चन नंबर 45 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, पल्लावरम से। आगे देखेंगे, अशोक स्तंभ किससे बने थे? चुनार सैंडस्टोन से, ब्लैक स्टोन से, रेड सैंडस्टोन से या ग्रेनाइट स्टोन से। क्वेश्चन नंबर 46 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, चुनार सैंडस्टोन से। अगला सवाल देखेंगे, अमृता के चित्रों में प्राप्त होता है, अमृता के चित्रों में प्राप्त होता है धार्मिक भाव, मानवीय भाव, संरक्षित भाव या उल्लास भाव। अमृता के चित्रों में प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर 47 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, मानवीय भाव। आगे देखेंगे, कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा निर्मित, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा चित्र नंदलाल बोस ने बनाए हैं। क्वेश्चन नंबर 49 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, बुद्ध का गृह त्याग। और देखेंगे आज का आखिरी सवाल, विदेशी कला मर्मज्ञों ने एक्सप्रेशनिज्म यानी कि अभिव्यक्तिवाद के सफल चित्रण के लिए किस भारतीय आधुनिक चित्रकार की प्रशंसा की है? गगनेंद्रनाथ टैगोर की, रविंद्रनाथ टैगोर की, नंदलाल बोस की या ए बी हैबल की। क्वेश्चन नंबर 50 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option B, Rabindranath Tagore.
आज का पहला सवाल है, पूरे भारत में एकमात्र फोर डी पेंटिंग सिद्धि विनायक की रचना किसने की? सिद्धार्थ ने, सुबज्ञ शर्मा ने, सी एन करुणाकरन ने या श्रीलाल जोशी ने? तो पूरे भारत में एकमात्र फोर डी पेंटिंग की सिद्धि विनायक रचना किसने की? अब देखिए, अगर विज्ञान के हिसाब से देखा जाए तो ऐसा संभव नहीं है कि कोई फोर डी पेंटिंग बनाए, क्योंकि जो पूरा अंतरिक्ष है आपका वो थ्री डी है, तो फोर डी चीज़ आप रखेंगे कहाँ पर? लेकिन है क्या कि वो कलाकारी के दृष्टिकोण से उसमें चार आयाम दिखाई देते हैं, इसलिए उसको फोर डी पेंटिंग कहा जा सकता है। तो इसका सही आंसर अगर आपको पता है तो आप लोग बताइए, और अगर नहीं पता तो ध्यान से सुनकर के याद कर लीजिए। सुबज्ञ शर्मा जो है इसका सही आंसर है। इनकी एक पेंटिंग है सिद्धि विनायक, जो कि चार आयामी दिखाई पड़ती है। अगला सवाल देखेंगे, काला घोड़ा महोत्सव, काला घोड़ा कला महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? काला घोड़ा कला महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? दिल्ली में, मुंबई में, चेन्नई में या कोलकाता में? ये सवाल कोई बहुत कठिन नहीं है, ये सवाल पूछा भी जा चुका है एग्जाम में और ऐसे सवाल आते भी हैं। काला घोड़ा महोत्सव, कला महोत्सव कहाँ आयोजित होता है? सही आंसर से क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी मुंबई, ठीक है ना। तो काला घोड़ा कला महोत्सव कहाँ आयोजित होता है? मुंबई में आयोजित होता है। आगे देखेंगे, चूहा और बिल्ली किस महान चित्रकार की पेंटिंग है? चूहा और बिल्ली किस महान चित्रकार की पेंटिंग है? M F Husain, Yamini Rai, J M Ahivasi या जतिन दास। तो चूहा और बिल्ली किसका महान जो है, किसका प्रसिद्ध चित्र है? कौन से महान चित्रकार का प्रसिद्ध चित्र है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अगर पता है तो अभी तक आपने लिख दिया होगा, और नहीं पता है तो ध्यान से सुन करके याद कर लीजिए। Yamini Rai is the right answer. तो चूहा और बिल्ली किसका चित्र है? यामिनी राय का चित्र है। अब यामिनी राय के बारे में याद रखना, ये राष्ट्रवादी कलाकार हैं। बंगाल शैली से अलग इन्होंने काम किया। पटुआ जो लोक चित्र कला शैली है उसमें इन्होंने काफ़ी इंटरेस्ट दिखाया। इसके अलावा ये भारतीय चित्रकला के पैगंबर कहे जाते हैं, तो ये इनकी जो है बहुत बड़ी उपलब्धियों में से एक है। मेयो कॉलेज में उन्होंने शिक्षा प्रदान किया है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, बारह दिसंबर 1805 ईस्वी में पेशावर में जन्मे मुल्क राज आनंद का प्रसिद्ध उपन्यास है। कला एवं स्वदेशी, Kala Ratna, the private life in English prince या आर्ट इंटरनेशनल। ठीक है ना, आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा मुल्क राज आनंद का प्रसिद्ध उपन्यास है। क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर क्या हो जाएगा? Option C, the private life in English prince. ठीक है ना, तो ये है जो है मुल्क राज आनंद का प्रसिद्ध उपन्यास। आगे देखेंगे, फ्रांस का जीन आनर फ्रेगनार्ड जो किसी भारतीय को मिलने वाला प्रथम पुरस्कार था, तो ये कौन से ऐसे कलाकार हैं जिनको ये पुरस्कार मिला है? जीन आनर फ्रेगनार्ड पुरस्कार किस भारतीय चित्रकार को मिला है? राम गोपाल विजयवर्गीय, आनंद कुमार स्वामी, रामचंद्र शुक्ल या कृपाल सिंह शेखावत।
क्वेश्चन नंबर पाँच का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी रामचंद्र शुक्ल। अब रामचंद्र शुक्ल क्या हैं? ये कला समीक्षक हैं। क्या हैं? कला समीक्षक हैं। इनको ये जो है पुरस्कार प्रदान किया गया है, ठीक है ना, इनको ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। कौन सा? जीन आनर फ्रेगनार्ड, जो कि फ्रांस के द्वारा दिया जाता है, फ्रांस सरकार के द्वारा दिया जाता है। आगे देखेंगे, मांडना जो कि राजस्थान की एक लोक कला है, इसमें आकृतियों को बनाया जाता है। मांडना जो कि राजस्थान की एक लोक कला है, इसमें आकृतियों को बनाया जाता है खंडिया निर्मित घोल से, लाल गेरू से, पत्ते एवं फूल से या गोबर से। तो मांडना में आकृतियों को किससे बनाया जाता है? क्वेश्चन नंबर छः, और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए खड़िया निर्मित घोल से। किससे? खड़िया निर्मित घोल से। तो मांडना में आकृति किससे बनाई जाती है? खड़िया निर्मित घोल से। आगे देखेंगे, चेल्सी चेल्सी गर्ल्स नामक फिल्म उन्नीस सौ ईस्वी में किस पॉप कलाकार ने बनाई थी? पॉप कला, पॉप क्या है? एक कला आंदोलन था, ठीक है ना। तो चेल्सी गर्ल्स नामक फिल्म उन्नीस सौ ईस्वी में किस पॉप कलाकार ने बनाई थी? रॉबर्ट रोसेनबर्ग ने, रिचर्ड हैमिल्टन ने, एंडी वारहोल ने या जेस्पर जोन ने? क्वेश्चन नंबर सात, और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी एंडी वारहोल ने, ठीक है ना। आगे देखते हैं, यूनान के आरंभिक कला के उदाहरण प्राप्त होते हैं। यूनान के आरंभिक कला के उदाहरण प्राप्त होते हैं सिक्कों के रूप में, पात्रों के रूप में, काष्ठ के रूप में या मूर्तियों के रूप में। तो यूनान के आरंभिक कला के उदाहरण किस पर प्राप्त होते हैं? सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी पात्रों पर प्राप्त होते हैं। किस पर? पात्रों पर। आगे देखेंगे, चित्रकला का आविष्कार करता था। चित्रकला का आविष्कार करता कौन था? कीमोन, यूमारीज, सुमोन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सीमोन, ठीक है ना। आगे देखेंगे, मध्य छठी सदी ईसा पूर्व का वह महत्वपूर्ण प्रथम चित्रकार जिस जिससे पुरुष आकृति से नारी आकृति के रंग में अंतर करने वाला माना जाता है। तो मध्य छठी शताब्दी का वह कौन सा कलाकार है जिसने पुरुष आकृति और नारी आकृति के रंग को जो है अलग करने का प्रयास किया, अलग दिखाने का प्रयास किया? साइरस, कीमोन, सीमोन या यूमारीज। सही आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दस का? ऑप्शन डी यूमारीज। आगे देखेंगे, यूनान के आरंभिक युग की कला का केंद्र था। यूनान के आरंभिक युग के कला का केंद्र था ग्रीक, एथेंस, रोम या पेरिस। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सही हो जाएगा, एथेंस। आगे देखेंगे, 750 ईसा पूर्व के लगभग एथेंस में डाईपाई डाईपाइलन शैली के पात्र जो कि ज्यामितीय प्रवृत्ति के सर्वोत्तम उदाहरण हैं, किस युग के हैं? आरंभिक युग के हैं, आदि ज्यामितीय युग के हैं, शास्त्रीय युग के हैं या हेलेनिस्टिक युग के हैं? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ये आदि ज्यामितीय युग के हैं, ठीक है ना। ये सब आपको थ्योरी पढ़ना पड़ेगा तब जाकर के सवाल आपके तैयार होंगे।
अपोलो की कांस्य प्रतिमा जो कि 700 ईसा पूर्व में बनी है, किस संग्रहालय में रखी गई है? अपोलो की कांस्य प्रतिमा जो कि 700 ईसा पूर्व में बनी है, ये कहाँ पर रखा गया है? मेट्रोपॉलिटन संग्रहालय, ब्रिटिश संग्रहालय, वेनिस संग्रहालय या बोस्टन संग्रहालय? क्वेश्चन नंबर तेरह और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, बोस्टन संग्रहालय। आप सब लोग लाइक करते रहिए, आप सबके सहयोग के बिना ये यात्रा अच्छे से नहीं चल सकती। आपके लाइक और शेयर करने से हमारा आत्मविश्वास बढ़ता है और आपका आत्मविश्वास मैं बढ़ाता हूँ। तो ये दोनों की म्यूचुअल कमिटमेंट होनी चाहिए कि दोनों को आगे लेकर के चलना है, ठीक है ना। अगला सवाल देखेंगे हम, इनमें से कौन अभिव्यंजनवादी कलाकार नहीं है? Piet Mondrian, Paul Klee, Oskar Kokoschka या कांडिंस्की। इनमें से कौन अभिव्यंजनवादी कलाकार नहीं है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, पिएट मोंड्रियान, ठीक है ना। आगे देखेंगे, मिर्जापुर की गुफाओं में सर्वाधिक चित्र इस विषय पर बने हैं। मिर्जापुर की गुफाओं में सर्वाधिक चित्र इस विषय पर बने हैं। आमोद प्रमोद, आखेट, पारिवारिक या नृत्य। सही आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही सिंपल, इसमें कुछ दिमाग ही नहीं लगाना है। मिर्जापुर में ही नहीं, जितने भी प्रागैतिहासिक चित्रकला आप देखते हैं उसमें सर्वाधिक जो विषय वस्तु प्राप्त हुई है वो आखेट है, ठीक है ना। तो आखेट के चित्रण सबसे ज्यादा देखने को मिलते हैं। आगे देखेंगे, मुगल चित्रकला शैली की विशेषता है। मुगल चित्रकला शैली की विशेषता क्या है? युद्ध दृश्य, पशु पक्षी व प्राकृतिक दृश्य, दरबारी दृश्य या उपयुक्त में से सभी। तो बहुत ही सिंपल है, युद्ध दृश्य भी देखने को मिलते हैं, पशु पक्षी का प्राकृतिक दृश्य भी देखने को मिलता है, जिसे मोरनी का चित्र बनाया गया, बाज का चित्र बनाया गया, ठीक है ना, आ, लाल पुष्प का चित्र बनाया गया, तो प्राकृतिक दृश्य भी बनाए गए हैं, दरबारी दृश्य देखने को भी मिलते हैं और युद्ध दृश्य भी आपको देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे देखेंगे, माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित डेविड की मूर्ति की ऊंचाई कितनी है? माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित डेविड की ऊंचाई कितनी है? डेविड एक मूर्ति है, उसकी ऊंचाई कितनी है? सत्रह फुट, पंद्रह फुट, अठारह फुट या बाईस फुट। सही आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट आप लोग लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में, और अगर नहीं पता तो ध्यान से सुनकर याद कर लीजिए। सही आंसर इसका हो जाएगा सत्रह फुट। आगे देखेंगे, माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित पिएटा वर्क की माप क्या है? पिएटा, ठीक है ना, तो पिएटा की माप क्या है? ऑप्शन ये है जो है, आप इसको देख लीजिए, इसको बार बार बोलने में दिक्कत होगा, अगर आपको समझ में जो है आता है तो आप सही आंसर बता दीजिए। पहला है अड़सठ दशमलव पाँच अड़सठ दशमलव पाँच इंच गुणे छिहत्तर दशमलव आठ इंच, दूसरा है साठ दशमलव छः गुणे सत्तर इंच, और तीसरा है इकहत्तर दशमलव एक इंच गुणे उनहत्तर दशमलव एक इंच, और चौथा है बारह दशमलव आठ इंच गुणे अट्ठारह दशमलव आठ इंच। आपको बताना है कि जो पिएटा वर्क है उसकी माप क्या है। क्वेश्चन नंबर एटीन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ये sixty eight point five inch into seventy six point eight inch, ठीक है ना। आगे देखते हैं, सर्वप्रथम सात स्वरों सारे गामा पाधानी की जानकारी प्राप्त होती है ऋग्वेद से, सामवेद से, यजुर्वेद से या अथर्ववेद से। तो सारे गामा पा की जानकारी सबसे पहले कहाँ से प्राप्त होती है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सामवेद। सामवेद एक ऐसा वेद है जिसे संगीतमय वेद भी कहा जाता है। आगे देखेंगे, वह प्रसिद्ध चित्रकार, वास्तुकार, मूर्तिकार, ग्राफिककार, डिजाइनर तथा लेखक जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल के छोटे भाई थे। बहुत ही सिंपल है, सतीश गुजराल, रंजीत गुजराल, रमेश गुजराल या रसील गुजराल। बहुत ही सिंपल है, सही आंसर क्या हो जाएगा? सतीश गुजराल बहुत बड़े चित्रकार थे, ठीक है ना। आगे देखेंगे, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? मूर्ति पूरा, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? आर्यकाल से, पूर्व आर्यकाल से, मौर्य काल से या गुप्त काल से? तो मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी पूर्व आर्यकाल से, यानी कि सैंधव काल से, क्योंकि सैंधव काल में भी आपको मूर्तियां देखने को मिलती हैं। आगे देखेंगे, अभिव्यंजनवाद का प्रथम कलाकार था। अभिव्यंजनवाद का प्रथम कलाकार था पिकाबिया, मुंक, कैंडेस्की या दोमियो। ये तो बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई दिमाग ही नहीं लगाना है, क्योंकि अभिव्यंजनवाद के जो जनक हैं वो कौन हैं? एडवर्ड मुंक हैं। तो इसका मतलब जाहिर सी बात है कि ये इसके प्रथम चित्रकार होंगे। आगे देखेंगे, हाँ यहाँ पर एक सवाल मैं आपसे पूछता हूँ, अभिव्यंजनवाद का जन्म किस देश में हुआ? फटाफट आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। यूनानी मानव आकृति का प्रथम आदर्श माना जाता है। यूनानी मानव आकृति का प्रथम आदर्श माना जाता है अपोलो को, एथेना को, ज्यूस को या क्यूरोस को। क्वेश्चन नंबर 23 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए अपोलो को। आगे देखेंगे, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में किस कलाकार ने चित्रकला के क्षेत्र में स्थित लाघव, जिसे परिप्रेक्ष्य कहा जाता है, का प्रयोग किया? टीमोन ने, यूमारीज ने, फिदियास ने या एपेलीज ने? क्वेश्चन नंबर 24 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए कीमोन ने, ठीक है ना। आगे देखेंगे, किस युग में मायरन तथा पालीक्लितस नामक महान कांस्य मूर्ति निर्मित हुई? शास्त्रीय युग, अंधकार युग, आरंभिक युग या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 25 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए शास्त्रीय युग। आगे देखेंगे, पटना में स्थापित विशाल मूर्ति शिल्प शहीद स्मृति का निर्माण किसने किया? बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना इसको, सवाल ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। शहीद स्मृति जो कि पटना में जो है निर्मित है, एक मूर्ति शिल्प है, इसका निर्माण किसने किया है? ऑप्शन ए है प्रदोष दासगुप्ता, ऑप्शन बी है देवी प्रसाद राय चौधरी, ऑप्शन सी है राम किंकर बैज और ऑप्शन डी है धनराज भगत। क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी देवी प्रसाद राय चौधरी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना।
रस भाव को शास्त्र रूप दिया जाता था, रस भाव को शास्त्र रूप दिया था, किसने दिया था? पंडित यशोधर ने, भारत सॉरी सॉरी भरत ने, भरत मुनि ने, बाणभट्ट ने या केशवदास ने? तो रस भाव को शास्त्र का रूप किसने दिया? पंडित यशोधर तो जयमंगला के जो है रचनाकार हैं। भरत जो कि नाट्यशास्त्र के रचनाकार हैं, जो कि संपूर्ण रूप से कला को समर्पित था और इन्होंने इसमें रस के बारे में चर्चा की सबसे पहले। तो Bharat is the right answer, option B यहाँ पर सही हो जाएगा। रस भाव को शास्त्र का रूप सबसे पहले किसने दिया? भरत ने दिया। आगे देखेंगे, बारहवीं सदी में फ्रांस में जन्मी गोथिक शैली की उन्नति कब हुई? तेरहवीं सदी में, चौदहवीं सदी में, पंद्रहवीं सदी में या सोलहवीं सदी में? तो बारहवीं सदी में फ्रांस में जन्मी गोथिक शैली, गोथिक शैली, ठीक है ना। अब ये सब चीज़ें पूरा मैंने पढ़ाया है, किसमें? अपने पेड कोर्स में जो हमारा थ्योरी का क्लास होता है उसमें हम पूरा पढ़ाया गया है। तो सिर्फ सवाल करने से इस, जो है इसकी तैयारी नहीं होगी, आपको पढ़ना पड़ेगा। थ्योरी को पढ़िए, जल्दी से जल्दी आप लोग ज्वाइन करिए, देर करने से कोई फ़ायदा नहीं है। क्वेश्चन नंबर 28 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, तेरहवीं सदी में। आगे देखेंगे, गोथिक जो कि अपने आप में क्या है, एक स्थापत्य शैली है के अंतिम कलाकार थे पीटर पॉल रूबेंस, कैरिवेजियो, दांते या जियोते। तो गोथिक स्थापत्य कला के अंतिम कलाकार कौन थे? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जियोते, ठीक है ना। आगे देखते हैं, नुकीले मेहराब वाले भवन तथा रंजित कांच की खिड़कियां किस कला की विशिष्ट then हैं? नुकीले मेहराब, नुकीले मेहराब का मतलब कुछ इस प्रकार की आकृति वाले भवन तथा रंजित कांच, ठीक है ना, र, जो है रंग प्रयोग किए गए कांच की खिड़कियां किस कला के विशिष्ट then हैं? बाइजेंटाइन, गोथिक, रोकोको या रेनेसा। क्वेश्चन नंबर थर्टी और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, गोथिक के, ठीक है ना। आगे देखते हैं, इसे इटली की चित्रकला का पिता कहा जाता है। इसे इटली के चित्रकला का पिता कहा जाता है। सिमाबुए, जियोते, आंद्रिया आर्केना या दुचियो। इटली की चित्रकला का पिता किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सिमाबुए। आगे देखेंगे, लंदन की नेशनल गैलरी में किसका प्रसिद्ध चित्र कुमारी का सिंहना सिंहासनारोहण जो है प्रदर्शित है? तो लंदन की नेशनल गैलरी में किसका प्रसिद्ध चित्र कुमारी का सिंहासनारोहण प्रदर्शित है? जियोते, सिमाबुए, बेटिचिल्ली या आंद्रिया आर्केना। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, आंद्रिया आर्केना। आगे देखेंगे, ग्रुप एट किसके लिए प्रसिद्ध है? ग्राफिक के लिए, चित्रकला के लिए, मूर्तिकला के लिए या नाट्यकला के लिए? ग्रुप एट का संबंध किससे है? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ग्राफिक चित्रकारों के लिए है।
आगे देखेंगे, चार रंगों की ऑफसेट प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार हुआ जापान में, ब्रिटेन में, जर्मनी में या चीन में। तो ऑफसेट प्रिंटिंग जो होती है जिसमें चार रंगों का प्रयोग किया जाता है, इसका आविष्कार किस देश में हुआ? फटाफट बताइए गुरु, और कमेंट बॉक्स में लिखिए। आप सब भी गुरु हैं क्योंकि आप सब गुरु जी बनने वाले हैं आगे चल करके। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, जर्मनी में हुआ था, ठीक है ना। आगे देखते हैं, भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई? क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, अठारह सौ इकसठ ईस्वी में। यहाँ पर एक कंफ्यूजन है, मेरे जो मैंने पढ़ाया उसमें मैंने आपको बताया था कि लॉर्ड डलहौजी के टाइम पर जो है अठारह सौ छप्पन के आसपास भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना होती है। देखिए, भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना का न्यू लॉर्ड डलहौजी ने ही डाला था, लेकिन जो वर्तमान स्वरूप आप देखते हैं, जो एएसआई का वर्तमान स्वरूप है, इसकी स्थापना अठारह सौ इकसठ में ही होती है। तो ये कंफ्यूजन आप लोग दूर कर लेना, ठीक है ना। आगे देखते हैं, उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में हुसैन को उनके किस चित्र के लिए ललित कला अकादमी पुरस्कार दिया गया था? उन्नीस सौ पचपन में हुसैन को उनके किस चित्र के लिए ललित कला अकादमी का पुरस्कार प्रदान किया गया था? मदर टेरेसा के लिए, माधुरी, घोड़े या जमीन। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, जमीन के लिए, ठीक है ना। आगे देखते हैं, सूजा ने अपना अधिकांश काम किस माध्यम में किया है? जल रंग, तैल रंग, एक्रिलिक या टेम्परा। तो सूजा ने अपना अधिकांश काम किस माध्यम में किया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर बताइए आप लोग फटाफट। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक्रिलिक रंग में। आगे देखेंगे, सियना की चित्रकला का पिता कहा जाता है। सियना की चित्रकला का पिता कहा जाता है जियोते को, दुचियो को, मैसाचियो को या उच्चेलो को। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी सही हो जाएगा, दुचियो को, ठीक है ना। किस कलाकार ने कभी भी अपनी कृतियों की सार्वजनिक प्रदर्शनी नहीं की? जगदीश स्वामीनाथन, राम किंकर बैज, गणेश पाइन या भूपेन खक्कर। तो किस कलाकार ने कभी भी अपनी कृतियों की सार्वजनिक प्रदर्शनी नहीं की? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, राम किंकर बैज। क्या हो जाएगा? राम किंकर बैज। आगे देखेंगे, वेटिकन म्यूजियम कहाँ स्थित है? वेटिकन म्यूजियम कहाँ स्थित है? रोम, पेरिस, लंदन या टेक्सास। आपको बताना है कि वेटिकन म्यूजियम कहाँ स्थित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रोम। आगे देखेंगे, त्रिआयामी कला कौन सी है? चित्रकला, मूर्तिकला, संगीत कला या काव्य कला। त्रिआयामी मतलब थ्री डी, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, मूर्ति कला एक जो है त्रिआयामी कला है। बाकी इसमें जितनी भी कलाएं हैं, इन दो कलाओं को तो आप देख नहीं सकते हैं क्योंकि ये दृश्य कला है ही नहीं। चित्रकला एक दृश्य कला है, लेकिन ये थ्री डी नहीं होता क्योंकि ये टू डी सरफेस पर बनाया जाता है। हालांकि चित्रण की जो है गुणवत्ता के कारण कई बार चित्र ऐसे लगते हैं कि वो थ्री डी है या फोर डी है, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं, द किस मूर्ति जो कि अठारह सौ नवासी ईस्वी में निर्मित हुई, अगस्त जो है अगस्त रोंदा ने किस माध्यम में इसे बनाया था? अगस्त रोंदा ने इसे किस माध्यम में बनाया था? सही आंसर क्या हो जाएगा? कांसा, कास्ट, सीमेंट या संगमरमर। तो जो द किस मूर्ति है वो किस माध्यम में बनाई गई है? अगस्त रोंदा के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 42 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, संगमरमर। सुनो न संगमरमर, ऐसे याद करना, ठीक है ना। तो संगमरमर की जो है संगमरमर से इसको निर्मित किया गया द कस मूर्ति को। आगे देखेंगे, विदेशी चित्रण पद्धति के प्रथम भारतीय चित्रकार कौन थे? विदेशी चित्रण पद्धति के प्रथम भारतीय चित्रकार कौन थे? थियोडोर जेंसन, राजा रवि वर्मा, जहांगीर सावलवाला या राजा देव बर्मन। क्वेश्चन नंबर 43 का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, राजा रवि वर्मा। तो राजा रवि वर्मा ने चित्रण विधा यूरोपीय अपनाया, लेकिन जो विषय वस्तु अपनाया वो भारतीय थे, ठीक है ना। आगे देखते हैं, द स्टायरी नाइट का चित्रकार कौन था? द स्टायरी नाइट का चित्रकार कौन था? देगा, वान गाग, सेजान या पिकासो। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, कई बार पूछा जा चुका है ये। क्वेश्चन नंबर 44 का सही आंसर क्या हो जाएगा? वान गाग। द स्टायरी नाइट का चित्रकार था वान गाग। आगे देखेंगे, फ्रांस के किस कलाकार ने नर्तकियों को अपने चित्रण का विषय चुना? फ्रांस के किस कलाकार ने नर्तकियों को अपने चित्रण का विषय चुना? डेविड ने, देगा ने, माने ने या गोया ने? क्वेश्चन नंबर 45 और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, देगा ने। आगे देखेंगे, 3 मई किस चित्रकार की पेंटिंग है? 3 मई किस चित्रकार की पेंटिंग है? गोया की, पिकासो की, मोने की या कुर्बे की? सही आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही सिंपल है, गोया की, ठीक है ना, ये गोया का चित्र है। आगे देखेंगे, यथार्थवादी आंदोलन का प्रारंभ ओनियर दोमियो की कला से मिलता है। वह चित्रकार के साथ साथ और किस विधा में माहिर था? प्रिंट मेकिंग, फोटोग्राफी, व्यंग्य चित्रकारी या मूर्तिकारी? सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, व्यंग्य चित्रकारी। आगे देखेंगे, पुरातात्विक महत्व का स्थल लोथल कहाँ स्थित है?